गुरु गुरिह पढ़न गेर घुराई अल्पकाल विद्या सब आई अल्पकाल में विद्या आई क्या आई विद्या आई सिक्षा आई नहीं लिखा सिक्षा भी बुरी चीज नहीं है लेकिन विद्या और सिक्षा में थोड़ा अंतर कर लीजी आजया कोई जादे फर्क नहीं लेकिन फिर भी जमीन आस्मान का फर्क है सिक्षा का मतलब है जो पदार्थ जगत की जानकारी देता है पदार्थों को उपयोग करने के लिए बनाने के लिए जो विधी देता है वो सिक्षा है जिसे हम विज्ञान कहते हैं और किस प्रियोजन के लिए उस समान का उपयोग करना है ये विवेक देता है उसी को विध्या कहा जाता परमानू बनाने की विधी सिक्षा से होती है लेकिन परमानू फोड़ा कहां जाए ये बुध्धी जो दे वही विध्या है कि अपने आप में फोड़ लीजिए दुनिया को वरबाद कर लीजिए या उस परमानू शक्ति से विजली पैदा करके रोशन कर दीजिए सबको या कुछ और काम उस यूरेनियम से कर लीजिए विध्या ददाती विनयव विध्या विनय देती है अगर तथा कथित आज की शिक्षा विध्या होती तो आज के पढ़े लिखे लोग कभी लड़ते नहीं पढ़े लिखे लोगों पती पतनी में कभी तलाक नहीं होता गाओं के अनपढ़े लोगों में तलाक सुनने मी भी बहुत कम आता है लेकिन पढ़े लिखे लोगों के हां रोश तलाक हो रहा एक दिन की घटना है कि एक राज्य में रानी का नाम था सिक्षा रानी का नाम था विद्या और उसकी दासी का नाम था सिक्षा और दोनों जुड़वा बेहन जेसी थी हू वहू लेकिन रानी को बड़ा सम्मान मिलता था दासी को लोग सम्मान नहीं करते थे रूप एक जेसा लिकिन रानी मुकुट स्रिंगार और आभूशन वस्त्र सुन्दर पहनती थी दासी साधरन कपड़े पहनती थी दासी जलती रहती थी रानी से कि मैं भी इतनी सुन्दर रिवान हो फिर भी मुझे सम्मान नहीं मिलता एक दिन रानी राजमहल के तलाव में नहाने गई साथ में दासी भी गई जैसे ये नहाने के लिए तलाव में उतरी दासी ने इर्श्या वस रानी के सारे वस्त राबुसन पकड़े और पहन लिया देखने में तो वैसी ही थी बाहर निकल गई शर्म के मारे विद्यारानी बाहर पानी से निकल नहीं पाए शिक्षा ही विद्या के कपड़े पहन कर समाज में घूमने लगी और बाहर आते ही लोगों को ये प्रतीत हुआ ऐसा लगा कि विद्यारानी आ गई और सिक्षा को ही विद्या समझ कर सम्मानित करने लगे लोग उस दिन से सारे विद्याले सिक्षाले हो गए नाम के वल विद्याले रहा लेकिन वहां विद्या के लिए रत्ती मात्र भी स्थान नहीं रहा गुरू गुरू न रहे सिस्ष न रहे गुरू और सिश्च गुरू अपनी तपस्या की शक्ति सिश्च को देता था और इस्थिती ये हो गए कि गुरू सिश्च मिल के साथ में सिगरेट पीने लगे और साथ में सिनेमा देखने भी जाने लगे और गुरु जिसे से कहते थे लाओ थोड़ा सा थोड़ा क्राइनिंग की लाओ भाई क्या बात है तो चेला और गुरु हो गए ऐसे संबंद बन गए सिक्षक टीचर बन गए बेतन भोगी करमचारी बन गए और शात्र स्टूडेंट बन गए शिश नहीं रह पाए इसलिए इ और कोचिंग का बोल वाला हुआ घ्ञान बांटने की परमपरा समाप्त हो गई पूरा ही जो विद्या का आदान प्रदान था विद्या का जो संचार था वो ब्यापार में बदल गया पूरा ही ब्यापार में बदल गया पढ़ाई के स्थिति नहीं कि कोई गुरु को बाटे और समानसिक्ता समाज की ऐसी बदल गई है कि गरीब आदमी भी चाहता है कि हम प्राइबेट स्कूल में बच्चे को पढ़ाएं कि समस्या ठीक भी है कि सरकारी में कहां पढ़ाएंगे पढ़ानी कि कोई सुविधा ही नहीं हमारा बच्चा स्टेंडर पढ़े इंग करेंगे तो कोई भी महापुरुस ऐसे इंग्लिस से शेटम पढ़के महापुरुस नहीं बने एक भी हिंदुस्तान के बड़े नेता और बड़े ग्यानियों को बता दे जो इंग्लिस मिडियम से पढ़के आया हुए हम हो या हमारे पहले वाले जीतने सबसरकारी स्कूल से पढ़के आया हुए है लेकिन हीन भावना हमारी ऐसी हो गई है कि पिता की कमाई नहीं है बिचारे गरीब हैं लेकिन इंग्लिस मिडियम में पढ़ाना है खाने को घर में इंग्लिस मिडियम में पढ़ाना है और इतना बड़ा बेवसा यह इंग्लिस मिडियम का है और सरका सरकारे आख बंद करके बैठी हुई कि उनी मंत्रियों के English Medium School है सारे अगर वो चाहें तो सारे English हिंदी मीडियम सरकारी स्कुलन normalist with तो समस्या चीर ही नहीं हो अपने बच्चों को यदि सरकारी स्कुल भेजने लगे नेता लोग तो सबी लोग वहाँ भेजने लगे फिसकों को में और उसका अस्तिर वैसा करना पड़ेगा लेकिन सारे नेता अपने टिक चेर की जरूरत है तो पांच टीचर वहाँ वह भी पांच टीचर में से हाजिरी बना के तीन टीचर चलेगे दो बैठे हुए चबरासी की तरह बच्चे आये फुटबॉल खेले हम लोग भी पढ़ाई पढ़े वही वाली कि गए हाजिरी बनाया फुटबॉल खेलने चलेगे हो गई पढ़ाई तो देख रहे हम भी समाज को इस समाज में जो नेत्रित्त में बैठे हुए है उनके लिए इस अंदेश है कि समाज में सुधार तभी होगा जब सिक्षा बेवस्ता में सुधार की जाए और सुधार गरी लखनों के क्या कौन से इंगलिख में जंस कराने जारा आप पैर भी लग बहा दिंगे खे각ी हमें एडमिसन के लिए पैर भी लगाना पड़ रहा हों सरकारी पढ़आ हो अगर उसके अंदर शमता है तो बन जायेगा जो बनना is बड़े-बड़े इंगलिस शमता तो अंदर होती है जिगर तो अंदर होता क्यों होसलों से उड़ान होती है पंक होसलों से उड़ान होती है और सफल वही होते हैं। कि होसलों में जान होती है तो संकेत केवल समाज के सिर्ष लोगों के उपर है कि केवल बाते भासन में ना हो कि समाज सुदर जाएगा और पूरा समाज सिख्षा बेवस्ता से चलता है उसके दिर्ष्टी कोन उसके ग्यान से चलता है और सारी बेवस्ता ही पूरी विगाली हु ऄबाएं धोड़ा सरकारे स्कुलों का स्तर बढ़ा दे सरकारे स्कूल searching वभादे न बिध्या ले सारे सिक्षाले हो गए गाओं की स्थिति तो ऐसी एंपेड के नीचे आज भी पढ़ाई चल रहे हैं पेड की नीचे आज भी पढ़ाई चल रही है